Twenty twenty three video games के मामले में बहुत बड़ा साल रहा है, जहां पर हमें PC एंड कंसोल्स के लिए तो अच्छे गेम्स मिले ही एंड साथ में ही यहां पर mobile डिवाइसेस के लिए भी बहुत अच्छे गेम्स आए। एंड आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा top ten ऐसे mobile games जो कि games gossip india के हिसाब से इस साल के सबसे बेस्ट mobile games हैं। एंड हाँ, इसमें मैं यहाँ पर पुराने गेम्स इंक्लूड नहीं करने वाला हूँ like B G M I, Genshin Impact या फिर कैंडी क्रश, because ये वीडियो सिर्फ उन्हीं गेम्स पे फोकस करेगी जो कि यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में रिलीज हुए हैं। सो मैं इंडिक गेमर आप लोग को इस साल के सबसे बेस्ट mobile games के बारे में बताने वाला हूँ। एंड अगर आप कोई भी गेम मिस नहीं करना चाहते हो तो वीडियो को एंड तक देखना। ड्राइवर जोन ऑनलाइन जो कि एक रेसिंग गेम है जिसे डेवलपर ने रियलिस्टिक ग्राफिक्स और इमर्सिव गेम प्ले के साथ डिजाइन किया है। एंड इसमें आप लोग को मल्टीपल कार्स मिलती है जिनको आप लोग कस्टमाइज कर सकते हो। गेम का जो फिजिक्स है वो काफी ज्यादा रियलिस्टिक है जो कि प्लेयर्स को ऑथेंटिक रेसिंग एक्सपीरियंस प्रोवाइड करता है। एंड इस गेम के जो ग्राफिक्स एंड विजुअल्स है वो काफी अच्छे हैं। एंड गेम में यहाँ पर डिफरेंट टाइप के वेदर कंडीशंस हैं। गेम में वेरियस ट्रैक्स हैं जहाँ पर आप लोग अदर प्लेयर्स के साथ कम्पीट करते हो। एंड गेम में मल्टीप्लेयर मोड है एंड आप लोग अपने दोस्तों के साथ रेसिंग ट्रैक में बढ़िया से रेस कर सकते हो। एंड ये काफी फन पार्ट है इस गेम का। High quality mobile racing game की डिमांड को पूरा करने के लिए इस गेम को लॉन्च करा गया है। एंड इसको यहाँ पर प्ले स्टोर्स पे जो रेटिंग मिली है वो है four out of five and app store पे जो इसकी रेटिंग्स है वो है फोर पॉइंट वन। गेम के रिव्यूज काफी अच्छे हैं बट गेम में कुछ माइनर बग्स हैं जो कि गेम के एक्सपीरियंस को थोड़ा बहुत इफेक्ट करते हैं। एंड इस गेम के already ten million plus downloads हो चुके हैं। एंड इसका जो यहाँ पर टोटल गेम साइज है वो है around two G B and overall ये एक अच्छा mobile रेसिंग गेम है। एंड अगर आपको भी यहाँ पर रेसिंग गेम्स अच्छे लगते हैं तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। मोनोपोली गो जो कि यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के पॉपुलर गेम्स में से एक गेम है एंड लॉन्च होने के सेवन मंथ के अंदर ही इस गेम ने टोटल वन मिलियन डॉलर से भी ज्यादा का रेवेन्यू क्रॉस कर दिया। एंड ये एक एक्साइटिंग बोर्ड गेम है जिसके अंदर आप लोग प्रॉपर्टीज खरीद सकते हो एंड इसमें आप लोग को अपने अपोनेंट्स के साथ ट्रेडिंग करनी होती है। एंड इसका गेम प्ले थोड़ा फास्ट पेस है जिसमें आप लोग को यहाँ पर कैश कलेक्ट करना होता है एंड स्ट्रेटजी का यूज करके प्रॉपर्टी डेवलप करनी पड़ती है। एंड अगर आप लोग भी अपने फ्रेंड के साथ या फैमिली के साथ गेम ट्राई करना चाहते हैं कोई बोर्ड गेम, तो ये आप लोग को यहाँ पर एक fun filled gaming experience provide करेगा। So in terms of revenue ये इस साल की काफी बड़ी गेम है एंड इस गेम को लोगों ने काफी पसंद किया, इसलिए यहाँ पर इसकी जो प्ले स्टोर पर रेटिंग्स है वो है फोर पॉइंट फोर एंड जो ऐप स्टोर है उसमें इसकी रेटिंग है four point eight out of five. वैसे तो यहाँ पर ये गेम फ्री है लेकिन जब यहाँ पर रोल स्लो हो जाते हैं तब आप लोग को माइक्रो ट्रांजेक्शन्स के पॉपअप दिखते हैं एंड ये बार बार दिखने पर आप लोग थोड़ा सा अनॉय हो सकते हो इससे। एंड गेम में जो स्टिकर्स हैं उनको भी कभी कभी कलेक्ट करने में काफी टाइम लग जाता है। तो इस गेम में छोटे मोटे कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी हैं जो कि मैंने आप लोग के साथ शेयर कर दिए हैं। एंड इस गेम का साइज भी काफी ज्यादा नहीं है एंड अगर आप लोग इन गेम डाउनलोड्स भी करते हो ना तो उसके बाद भी गेम का साइज जो है वो approx three hundred M B रहता है। एंड इस गेम को अभी तक टेन मिलियन से भी ज्यादा लोग ट्राई कर चुके हैं। इंडिया में क्रिकेट गेम्स को खेलने वाले काफी सारे प्लेयर्स हैं एंड वो हमेशा वेट करते रहते हैं एक अच्छे क्रिकेट गेम का। तो अब यहाँ पर एक और न्यू गेम आ चुका है जिसका नाम है dream cricket twenty twenty four and ये एक एक्साइटिंग क्रिकेट गेम है। एंड आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे मैंने यहाँ पर रियल क्रिकेट ट्वेंटी फोर को क्यों नहीं इंक्लूड करा। सो रियल क्रिकेट ट्वेंटी फोर का जो न्यू वर्जन है उसके न्यू वर्जन में कुछ ज्यादा बड़े मेजर चेंजेस नहीं है उसके पुराने वर्जन से एंड जो प्लेयर्स है उनका भी कुछ मिक्स्ड रिएक्शन ही आया उस गेम को लेकर के। सो इसलिए मैंने यहाँ पर इस वीडियो में ड्रीम क्रिकेट ट्वेंटी फोर को चूज करा एंड इस गेम को मैंने ट्राई करा एंड रिसेंट जो अपडेट आया है उसमें तो यहाँ पर एक गेम और भी ज्यादा बेटर हो गया है। एंड इस गेम के अंदर क्विक मैच मोड है जिसमें आप लोग टीम्स, प्लेयर्स एंड ओवर्स को कस्टमाइज कर सकते हो। एंड इसके अंदर लेजेंड्स लीग क्रिकेट टूर्नामेंट भी है जिसमें आप लोग हमारे आइकॉनिक क्रिएटर्स के साथ भी खेल पाओगे। एंड इसके यहाँ पर जो ग्राफिक्स एंड विजुअल्स है वो भी मुझे काफी अच्छे लगे। एंड इसमें जो मिशंस होते हैं ना कि आप लोग को जैसे टेन बॉल्स में ट्वेंटी रन कंप्लीट करने हैं, सो वो मिशंस करने में मुझे काफी मजा आता है इस गेम में।
वैसे तो यहाँ पर गेम ओपन बीटा में है एंड लोगों को काफी ज्यादा पसंद आ रहा है एंड इसके जो यहाँ पर ग्राफिक्स एंड विजुअल्स हैं वो भी यहाँ पर काफी अच्छे हैं। एंड अभी गेम ओपन बीटा में ही चल रहा है, लेकिन गेम ने one million plus download complete कर लिए हैं एंड प्ले स्टोर में इस गेम का साइज भी approx three hundred ninety M B है। गेम का साइज वैसे ज्यादा नहीं है एंड अगर आप लोग एक न्यू क्रिकेट गेम ट्राई करना चाहते हो तो आप इस गेम को भी ट्राई कर सकते हो। प्रोजेक्ट ब्लड स्ट्राइक जो कि एक नया F P S battle royale game है एंड इस गेम को जो डेवलप कर रही है उस कंपनी का नाम है नेटीज गेम। नेटीज गेम ऑलरेडी बहुत सारे पॉपुलर शूटर गेम्स को लॉन्च कर चुकी है एंड अब उन्होंने एक न्यू बैटल रॉयल गेम बनाया है जिसका नाम है प्रोजेक्ट ब्लड स्ट्राइक। तो इस गेम में आप लोगों को अलग अलग एजेंट चूज करने का मौका मिलता है एंड गेम के जो एजेंट्स हैं उनके पास अपनी अपनी क्वालिटीज और स्किल्स हैं एंड आप अपनी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग उन कैरेक्टर्स को चूज कर सकते हो। एंड गेम के अंदर डिफरेंट मोड्स हैं एंड गेम में डायनामिक वेदर भी अवेलेबल है एंड ये डायनामिक वेदर गेम के विजुअल्स को और ज्यादा इनहेंस कर देता है एंड गेम का जो गेम प्ले है वो भी काफी अच्छा है। तो अभी ये गेम यहाँ पर ओपन बीटा में अवेलेबल है एंड प्ले स्टोर पे इस गेम का जो साइज है वो अराउंड यहाँ पर six hundred seventy M B है, बट आप लोग को इन गेम भी डाउनलोड करने होंगे एसेट। तो ओवरऑल एक अच्छा यहाँ पर शूटिंग एक्सपीरियंस ये गेम आपको प्रोवाइड करता है एंड अगर आप भी एफ पी एस गेम्स के फैन हो तो आप इसे जरूर ट्राई कर सकते हो। Final Fantasy seven Ever Crisis ये एक mobile गेम है एंड इसे यहाँ पर स्क्वायर एनिक्स ने डेवलप करा है। इसमें आप लोग को फाइनल फैंटेसी सेवन के iconic characters and story line का नॉस्टैल्जिक एक्सपीरियंस मिलेगा। इस गेम के थ्रू आप लोग ओरिजिनल गेम्स के इवेंट को रिवाइव कर सकते हो एंड गेम के अंदर एडिशनल एपिसोड्स और चैप्टर्स को भी एक्सप्लोर कर सकते हो। इस गेम के जो ग्राफिक्स और गेम प्ले है वो काफी इंप्रेसिव लगा मुझे, लेकिन यहाँ पर कुछ फीचर्स हैं जिनके लिए आप लोगों को इन ऐप परचेजेस की जरूरत पड़ती है, तो ये थोड़ा सा ड्रॉबैक है इस गेम का। लेकिन ओवरऑल जो गेम है वो काफी बढ़िया है, एंगेजिंग आर पी जी गेम है एंड बहुत सारे लोग फाइनल फैंटेसी सीरीज को पसंद भी करते हैं। वैसे इसकी ऐप स्टोर पे जो रेटिंग है वो है four point seven out of five and Play Store पे जो इसकी रेटिंग है वो है three point six and Play Store पे ऑलरेडी इसे पांच लाख से ज्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। प्ले स्टोर पे तो वैसे इसका साइज है two hundred seven M B, पर इन गेम आप लोग को और भी बहुत सारे एसेट्स एंड रिसोर्सेज डाउनलोड करने पड़ते हैं गेम के लिए। हिटमैन ब्लड मनी जो कि एक एक्शन गेम है एंड इस गेम को डेवलप कर रही है आईडॉस इंटरैक्टिव एंड इस गेम में आप लोगों को एजेंट फोर्टी सेवन के कैरेक्टर को प्ले करना होता है एंड जिसका मिशन होता है साइलेंट असैसिनेशन परफॉर्म करना। एंड गेम का जो लेवल डिजाइन है एंड जहां पर जो क्रिएटिव असैसिनेशन का पार्ट आता है ये काफी ज्यादा इंप्रेसिव है एंड अलग अलग मिशंस में आप लोग को अलग अलग अप्रोचेस मिलते हैं जिससे आप लोग को गेम प्ले में और ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। गेम की ग्राफिक्स बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल तो नहीं है, लेकिन गेम की जो स्टोरी है वो थोड़ी इंगेजिंग है। सो ओवरऑल ये एक स्ट्रेटजी बेस्ड एक्शन गेम है एंड इसको यूजर्स ने काफी ज्यादा पसंद किया। इसकी जो प्ले स्टोर पर रेटिंग है वो है यहाँ पर four point one and app store पे इसकी रेटिंग है फोर पॉइंट सिक्स एंड इस गेम का जो अप्रॉक्स साइज है वो है around one G B and ये गेम एक पेड गेम है, तो इस गेम को खेलने के लिए आप लोग को four forty nine rupees pay करने होंगे। फॉरलाइट एटी फोर भी एक पॉपुलर बैटल रॉयल गेम है एंड इसको डेवलप कर रही है मिरेकल गेम्स एंड ये गेम थोड़ा बेस्ड है फ्यूचरिस्टिक बैटल रॉयल पे, तो इसकी जो थीम है वो भी थोड़ी साईफाई है एंड गेम में कई सारे यूनिक एलिमेंट्स हैं, जैसे गेम के अंदर कई सारे डिफरेंट गैजेट्स हैं एंड आप लोग गेम के अंदर जो है ना व्हीकल्स को भी कस्टमाइज कर सकते हो एंड उन्हें फिर आप लोग बैटल्स में यूज कर सकते हो एंड गेम का जो गेम प्ले है वो भी काफी स्मूथ है एंड गन प्ले भी काफी अच्छा है। गेम के ग्राफिक्स एंड विजुअल्स भी काफी अच्छे हैं, बट एक जो इशू है गेम के साथ वो है यहाँ पर कभी कभी ओकेजनली बग्स आते हैं गेम में एंड कनेक्टिविटी इश्यूज भी प्लेयर्स ने यहाँ पर रिपोर्ट करे हैं। ओवरऑल फारलाइट एटी फोर एक अच्छा शूटिंग गेम है एंड यूजर रेटिंग्स भी इसकी अच्छी है, फोर पॉइंट थ्री इसकी प्ले स्टोर पर रेटिंग्स है एंड ऐप स्टोर पे इसकी रेटिंग्स है four point five and Play Store पे गेम का जो साइज है इसका वो है one point four G B and इसके डाउनलोड्स भी टेन मिलियन प्लस हो चुके हैं अभी तक। एंड ये गेम आप लोगों को इंटेंस एक्शन प्रोवाइड करता है एंड इसका कॉम्बैट भी काफी अच्छा है। अरीना ब्रेकआउट एक fast paced multiplayer online extraction shooter game है जो कि यहाँ पर स्ट्रेटजी एंड एक्शन को कंबाइन करता है। इसमें आप लोग अपने फ्रेंड्स के साथ अरीना में इंटेंस बैटल फाइट करते हैं। एंड गेम का जो यहाँ पर यूनिक फीचर है वो है डिस्ट्रक्टेबल एनवायरनमेंट, जो कि गेम प्ले की स्ट्रेटजी को और भी ज्यादा इनहेंस करता है। गेम का जो ओवरऑल डिजाइन है वो काफी ज्यादा एंगेजिंग है एंड गेम के जो ग्राफिक्स है वो तो नेक्स्ट लेवल ही है। एंड इस गेम में different game modes and variety of weapons है एंड इसकी जो यूजर रेटिंग है वो प्ले स्टोर पे फोर पॉइंट फोर है एंड यहाँ पर ऐप स्टोर पे four point seven out of five है। एंड प्ले स्टोर पे जो इसका साइज है वो है around one point six G B and in game में भी आप लोगों को कई सारे रिसोर्सेज डाउनलोड करने पड़ेंगे एंड इस गेम के already ten million plus downloads हो चुके हैं। बस एक ड्रॉबैक है इस गेम का कि इस गेम का जो साइज है वो काफी ज्यादा है, तो अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है तो आप लोगों को इस गेम को खेलने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। होंकाई स्टार रेल एक एनिमे स्टाइल mobile गेम है जिसे यहाँ पर मिहोयो स्टूडियो ने डेवलप किया है। इस गेम में आप लोग फ्यूचरिस्टिक साई-फाई यूनिवर्स को एक्सप्लोर करते हो, जहाँ पर आप लोग को अपनी टीम को असेंबल करके इंटेंस फाइट करनी पड़ती है। एंड गेम का जो आर्ट स्टाइल है, ग्राफिक्स है, वो काफी ज्यादा आई कैची है और कैरेक्टर की यूनिक एबिलिटीज गेम प्ले में और भी ज्यादा डेप्थ ऐड करती है। गेम की स्टोरी भी इंगेजिंग है एंड इस स्टोरी को एक्सप्लोर करने में आपको काफी मजा आने वाला है। एंड इस गेम को ऐप स्टोर की तरफ से best mobile game of the twenty twenty three का भी अवार्ड मिला and Play Store and App Store में दोनों में ही इसकी रेटिंग जो है वो फोर पॉइंट सिक्स है। प्ले स्टोर में तो गेम का जो साइज है वो है approx one hundred twenty eight M B and इस गेम के already ten million plus downloads हो चुके हैं। एंड अगर आप लोग एनिमे फैन है तो आप लोग को ये गेम जरूर पसंद आएगा। एंड हमारा जो लास्ट गेम है वो कोई स्पेसिफिक गेम नहीं है, वो है एक सीरीज जो कि है जीटीए ट्रायलॉजी। एंड इसमें आते हैं तीन game, San Andreas, Vice City and G T A three. And ये जो न्यू सीरीज है ये इंप्रूव्ड वर्जन है पुराने क्लासिक टाइटल्स का। एंड इस सीरीज में आप लोगों को improved lighting, enhanced graphics and यहाँ पर इंप्रूव्ड you आई जैसे फीचर्स देखने को मिलते हैं। एंड गेम के अंदर क्लासिक लाइटिंग का भी फीचर है। तो अगर आप लोगों को एक नॉस्टैल्जिया, ओपन वर्ल्ड का फ्रीडम और इंगेजिंग स्टोरी लाइन को एक्सप्लोर करना चाहते हैं तो आप जीटीए ट्रायलॉजी को ट्राई कर सकते हो। एंड mobile पे जीटीए ट्रायलॉजी का डिटेल्ड रिव्यू भी मैंने चैनल पे बना रखा है। एंड अगर आप लोग को जीटीए ट्रायलॉजी के बारे में और डिटेल में जानना है तो आप लोग इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। एंड जीटीए ट्रायलॉजी के डेफिनेटिव एडिशन को खेलने के लिए आपके पास नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन होना चाहिए, या तो आप इसे जाकर के प्ले स्टोर से वन थाउजेंड नाइनटी नाइन में खरीद भी सकते हो। And one thousand ninety nine पर गेम की कॉस्ट है। एंड अगर आप लोग एक जीटीए फैन हो तो ये mobile वर्जन आपको डिसअपॉइंट नहीं करेंगे एंड आप इनको ट्राई कर सकते हो अपने mobile डिवाइसेस पे। तो ये सारे गेम्स थे best games of twenty twenty three and इनकी डाउनलोड लिंक्स भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अगर आप लोग कुछ और गेम्स भी ऐड करना चाहते हैं अपनी तरफ से तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ऐड कर सकते हैं। एंड आप ये भी बता सकते हैं कि आपको वो गेम्स क्यों अच्छे लगते हैं। एंड अगर आप लोग को Call of Duty Modern Warfare की स्टोरी जाननी है तो आप लोग लेफ्ट वीडियो पे क्लिक कर सकते हो। एंड अगर आप लोग को ten mind blowing Indian games के बारे में जानना है तो आप लोग राइट वीडियो को क्लिक कर सकते हो। सो मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप गेमिंग कीप गॉसिपिंग।